नमस्कार आप सभी को, मेरा नाम है पूजा और आज हम डिस्कस करेंगे class one NCERT की जो नई बुक आई है मृदंग, उसके चैप्टर को। और चैप्टर का नाम है A Farm A Farm. सबसे पहले हम इस पूरे चैप्टर को रीड करेंगे। हर मीनिंग का हिंदी मतलब क्या होता है वो मैं आपको बताऊंगी और उसके बाद हम एक्सरसाइज पोर्शन से होते हुए पूरा कंप्लीट जो चैप्टर है वो कंप्लीट करेंगे। साथ ही में बीच बीच में जो भी ग्रामेटिकल या प्राइमरी में बेसिकली हम ग्रामर वर्ड यूज़ नहीं करते हैं तो जो भी चीज़ें ग्रामर से रिलेटेड आती रहेंगी मैं उनको आपको बताती रहूँगी, ठीक है। जैसे प्रीवियस वीडियोस में मैंने वर्कशीट के थ्रू भी समझाया है, आप चाहें तो मेरे चैनल को विज़िट कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर आपको ना सिर्फ टॉपिक मिलेगा बल्कि उस टॉपिक से रिलेटेड क्वेश्चंस भी मिलेंगे और एक फुली प्रिपेयर्ड वर्कशीट के थ्रू, जिससे आपको पढ़ने में बहुत मज़ा आएगा और बहुत आसानी होगी। तो चलिए शुरू करेंगे। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि कोई भी नोटिफिकेशन आपसे मिस ना हो। और अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो मुझे कमेंट भी करें और शेयर भी करें, ठीक है। तो चलो बच्चों शुरू करेंगे। A farm. My dear grandpa had a farm. My का मतलब होता है मेरा, डियर मतलब प्रिय, ग्रैंडपा मतलब दादाजी के लिए बोला जाता है। तो मेरे प्यारे दादाजी के पास हैड अ फार्म। अब ये हैड जो आ गया है ये पास्ट की वर्ब है। पास्ट परफेक्ट जो हमारे टेंस होते हैं उसमें की हेल्पिंग वर्ब है हैड। तो ये पास्ट की बात कही जा रही है कि मेरे जो प्रिय दादाजी थे उनके पास एक फार्म हुआ करता था। फार्म का मतलब होता है खेत, ठीक है। आगे बढ़ेंगे। I E I E I O, ठीक है, तो उसका नाम था। तो इसमें जो बच्ची है वो बता रही है कि मेरे प्यारे दादाजी के पास एक फार्म था, E I E I O, मतलब छोटी बच्ची का एक साउंड लिया गया है इसमें, ठीक है। And on that farm he had a cow, और उस फार्म पर, उस फार्म हाउस पर, मतलब खेतों में एक घर झोपड़ी नुमा बना रखा था। उस फार्म में कई सारे जो है पेट एनिमल्स होते हैं, लाइक काउ हो गया, हैन हो गया। Sometimes people keep their horses there. So एक फार्म हाउस टाइप का था उनके दादाजी के पास। With a moo moo here and a moo moo there. तो ये काऊ की साउंड है, ये वाली मू मू, ठीक है, क्योंकि उसके फार्म में क्या था, एक गाय थी और गाय दिन भर रमाती रहती थी moo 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 moo. So with a moo moo here and a moo moo there, यहाँ पर भी मू मू की आवाज़ आती थी, वहाँ से भी रमाने की मुँह मुँह की आवाज़ आती थी। Here a moo there a moo, यहाँ भी मुँह की आवाज़, वहाँ भी मुँह की आवाज़, एवरीवेयर अ मू मू, सब जगह से वही आवाज़ आती रहती थी। My dear grandpa had a farm E I E I O, ठीक है, तो उसके पापा के पास, दादाजी के पास एक फार्म था। तो एक इस तरीके से एक ना एक पोएम है, तो हम इस पोएम को पूरा जब इकट्ठा पढ़ेंगे तो कैसे पढ़ेंगे, my dear grandpa had a farm E I E I O, and on that farm he had a cow E I E I O, with a moo moo here, with a moo moo there, here a moo, there a moo, everywhere a moo moo. My dear grandpa had a farm E I E I O. तो आप जब सभी लोग कोरस में इसको गाएंगे, ग्रुप में इसको गाएंगे, ये एक्टिविटी बहुत अच्छी लगेगी आप लोगों को, ठीक है। आगे वाला पढ़ेंगे। My dear grandpa had a farm E I E I O and on that farm he had a hen. अब उनके फार्म में क्या है, एक हैन भी है, ठीक है। देखो you can see in this picture so many hens are here with a cluck here with a and a cluck cluck there. मतलब अब ये जो साउंड है वो हैंस का साउंड है, क्लक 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 क्लक, ठीक है। Here a cluck there a cluck everywhere a cluck cluck, my dear grandpa had a farm E I E I O. तो पूरे इस पैराग्राफ का सेंस यही है कि जो उसके दादाजी थे उसके फार्म में एक मतलब हैन भी है उनके पास और हर जगह से क्लक क्लक की यहाँ वहाँ सब जगह से आवाज़ आती रहती है। आगे बढ़ेंगे। Replace the animals with their sounds and continue the rhyme. ठीक है, बहुत अच्छी बात है। रिप्लेस का मतलब होता है जगह बदल देना। The animals, अब जैसे इस पूरी पोएम में एनिमल्स कौन कौन से आए, एक तो आया काऊ और आया हैन, ठीक है। तो अब हमको काऊ की जगह कोई और एनिमल ले लेना है, हैन की जगह कोई और एनिमल। तो सपोज that अगर हम काऊ की जगह डॉग ले लें, ठीक है, तो डॉग का साउंड क्या हो जाएगा, बार्किंग करता है, भू भू करता है, ठीक है। तो भू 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 हम ऐसे मुँह मुँह की जगह भू भू रिप्लेस कर सकते हैं। और हैन की जगह हम सपोज that duck ले लें, ठीक है, तो डक की आवाज़ क्या होती है? क्वैक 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 क्वैक। तो क्लक क्लक की जगह हम क्वैक क्वैक भी कर सकते हैं। तो इस तरह से मज़ेदार चीज़ है, आप कई सारे एनिमल्स और उनके साउंड्स कर दीजिए। अगर आपको एनिमल्स और उनके साउंड के ऊपर एक नई वीडियो चाहिए तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताना। वैसे भी मैंने अपने चैनल पे ऑटोमेटिकली ऑलरेडी ये अपलोड कर रखी है वीडियो, आप चाहें तो उसको विज़िट करके देख सकते हैं, ठीक है। आगे बढ़ेंगे। जैसे इन्होंने एग्जाम्पल दिया है कैट, तो कैट कौन सा साउंड करती है? मियाओ मियाओ, ठीक है। आगे बढ़ेंगे। Colour the farm and the name and name the animals in the farm, use this help box. ठीक है भाई, क्या करना है? कलर करना है फार्म। वाओ, कलरिंग वाली चीज़ तो बहुत मज़ेदार होती है बच्चों के लिए। तो देखो कितने सारे एनिमल्स हैं, कितना सारा एक पूरा जगह है, पूरे फार्म हाउस इन्होंने बना रखा है। तो अब आप इन सारे एनिमल्स को कलर करना और उनके नाम भी लिखना। जैसे सपोज that ये क्या है, ये काऊ है, तो ऐसे करके एरो बना के सी ओ डब्लू काऊ। ये गोट है तो जी ओ ए टी गोट। इस तरह से आप इनको कलर करो, जो मन चाहे आपको अपने मर्जी से कलर करना है, ठीक है। आगे बढ़ेंगे। एनिमल्स एंड बर्ड्स। माय, ये देखो कितना बढ़िया सीन है, है ना। तो आगे बढ़ेंगे। Animals and birds. My name is Jaggu. My का मतलब होता है मेरा, नेम का मतलब होता है नाम, इज़ का मतलब है जग्गू का मतलब जग्गू एक नाम है, तो मेरा नाम जग्गू है। I live in Nagpur. I का मतलब होता है मैं, लिव का मतलब होता है रहना, इन का मतलब होता है मैं, नागपुर का मतलब होता है एक शहर का नाम है नागपुर, तो मैं नागपुर में रहता हूँ। कम विद मी, कम का मतलब होता है आना, विद का मतलब होता है साथ में या साथ, और मी का मतलब होता है मेरे। तो क्या मतलब हुआ इसका? मेरे साथ आओ। I will tell you, I का मतलब होता है मैं, विल का मतलब ये फ्यूचर की हेल्पिंग वर्ब है, फ्यूचर टेंस की, सिंपल फ्यूचर है ये। I will tell you, tell का मतलब होता है बताना, यू का मतलब होता है तुम्हें, तो मैं तुम्हें बताऊंगा। किसके बारे में बताएगा वो? अबाउट का मतलब होता है बारे में, the animals का मतलब होता है जानवरों के, जानवरों के बारे में बताएगा, ठीक है। क्या बताएगा जानवरों के बारे में? दैट की, दैट जब किसी उससे बीच में जुड़े तो उसका मतलब होता है कि। लिव नियर माय हाउस, वो उन जानवरों के बारे में बताएगा जो उसके घर के पास रहते हैं। लिव का मतलब होता है रहना, नियर का मतलब पास में, माई मतलब मेरे, हाउस मतलब घर। तो मैं आपको बताऊंगा कि मेरे घर के पास में जो जानवर रहते हैं, मैं उनके बारे में आपको बताऊंगा। ये देखो, ये जग्गू है अपने डॉगी के साथ, कितना सुंदर घर है उसका।
This is a dog अब वो बता रहा है इसके बारे में। दिस का मतलब ये इज़ मतलब है, आ मतलब एक डॉग मतलब कुत्ता। ये एक डॉग है, एक कुत्ता है। It lives near the gate it का मतलब यह है, इसके लिए आया it lives मतलब रहता है नियर मतलब पास में द गेट ये दरवाजे के पास, ये पूरा जो गेट बना हुआ है ना, इसके पास में ये रहता है। ठीक है, आगे बढ़ेंगे। अब ये देखो two cats are here so these are cats अब देखो, एक कोई चीज़ समझ में आई आपने देखा कि जब डॉग के बारे में वो बता रहा था तो ये दिस का यूज़ किया उसने, ठीक है? और अब कैट के बारे में बता रहा है तो दीज का यूज़ किया है। क्यों? ऐसा क्यों हुआ? ये दिस है, ये दीज है, ऐसा क्यों? इसके लिए भी तो दिस का यूज़ कर सकता था ना, या डॉग के लिए भी दीज का यूज़ कर सकता था? नहीं, क्योंकि यहाँ पर एक झोल है। क्या है? क्योंकि डॉग जो पिक्चर में दिख रहा था वो एक ही था। क्या था? वन, ओनली वन। और जो कैट है वो क्या है? ये टू हो गई। तो जब कोई चीज़ सिंगुलर हो, सिंगुलर का मतलब नंबर में एक हो, ठीक है, तो उसके लिए दिस का यूज़ करेंगे। और जब कोई चीज़ प्लूरल हो, मतलब नंबर में एक से ज़्यादा हो, जैसे ये दो हैं, तो वहाँ पे हम यूज़ करेंगे दीज. समझ गए आप बात? बहुत होशियार हो आप लोग तो, मुझे पता है बिल्कुल समझ गए होगे। तो सिंगुलर में जब हम किसी चीज़ को इंडिकेट करेंगे तो वहाँ पे हम दिस का यूज़ करेंगे, और प्लूरल में, बहुवचन में एक से ज़्यादा की चीज़ के लिए जब हम यूज़ करेंगे तो फिर हम वहाँ पे दीज का यूज़ करेंगे। राइट, आगे बढ़ेंगे। These are cats, तो ये कौन है? ये बिल्लियाँ हैं। दे जंप, वो कूदती हैं। Up and down, up and down मतलब ऊपर नीचे कूदती हैं। इन द वरांदा, घरों में होता है ना बरामदा, घरों में लिविंग रूम होता है, किचन होता है और बेडरूम होता है, वैसे ही वरामदा भी होता है, खुला हुआ एरिया, आँगन नुमा, ठीक है। तो वरांदा ऑफ माय हाउस, मेरे घर के वरामदे में वो ऊपर नीचे जंप करती रहती हैं। आगे बढ़ेंगे। This is a cow, अब देखो ये नंबर में एक ही है ना, तो यहाँ पे फिर से दिस आ गया। क्लियर हो गई बात। This is a cow, यह एक गाय है। It eats grass, ये क्या खाती है? ईट का मतलब खाना, ग्रास मतलब घास, तो ये घास खाती है। आगे बढ़ेंगे। This is a rat, अब देखो उसके घर में कितने सारे जानवर हैं, रैट भी है। This is a rat, ये एक चूहा है। The rat is very small, the rat का मतलब चूहा, इज़ मतलब है, वेरी का मतलब बहुत, स्मॉल मतलब छोटा, चूहा बहुत छोटा है। The cat chases the rat, और जो बिल्ली है ये कैट चेजेस, चेज का मतलब होता है पीछा करना, तो चूहा बिल्ली की तो दौड़ होती है ना, तो जो बिल्ली है वो चूहे का पीछा करती रहती है। किस लिए करती है कमेंट में बताना, आपको तो पता ही होगा।
Now these are monkeys. अब देखो ये एक से वन टू थ्री हो गए ना, तो अब एक से ज़्यादा हो गया तो यहाँ पे फिर से दीज आ गया। तो ये दिस और दीज का कॉन्सेप्ट आई थिंक क्लियर हो गया होगा आपको। मैं एक सेपरेट वीडियो भी बना दूंगी आपके लिए, परेशान मत हो, तो उसमें आपको और अच्छे से क्लियर हो जाएगा। वैसे अभी तक कोई कन्फ्यूजन की गुंजाइश बची तो नहीं होगी, लेकिन फिर भी। दीज आर मॉन्कीज़ क्या हैं? ये बंदर हैं। अच्छा मैं एक चीज़ और बता देती हूँ, दिस का मतलब होता है हिंदी में यह, ठीक है, और दीज का मतलब होता है ये, ठीक है। तो ये क्या है? बंदर हैं। दे स्विंग, वो झूलते हैं, एंड जंप, स्विंग मतलब झूलना एंड जंप मतलब कूदना, इन द ट्रीज, वो पेड़ पर कूदते और झूलते रहते हैं। There is a field beside my house, ठीक है, अब घर के पास ही there is a field, field मतलब एक मैदान है, खेत है। देयर आर फ्यू स्नेक्स, वहाँ पर क्या है? कुछ कौन है? स्नेक्स, देखो हु सांप। You have to walk carefully in the field, you have to, तुम्हें चलना होगा, कैसे? वॉक, धीमे धीमे करके, केयरफुली, उससे सावधानी पूर्वक, इन द फील्ड, खेतों में बहुत सावधानी से चलना पड़ता है, नहीं तो सांप काट लेगा। Now I will also tell you, now का मतलब होता है अब, ठीक है। नाउ अब, I will also tell you, also का मतलब होता है भी। देखो मैं इतनी सारी वोकेबलरी आपको बताती रहती हूँ, ये सब जानना बहुत ज़रूरी है और दिमाग में बैठा लेना अपने इन सब के हिंदी में, क्योंकि ये सब ना बेसिक चीज़ें हैं। अगर आपको इनका भी मतलब नहीं आ रहा है, it means you are very poor in English language, right. I will also tell you, मैं ये भी आपको बताऊंगा अबाउट द बर्ड्स, चिड़ियों के बारे में भी बताऊंगा। I see near my house, I see, see का मतलब होता है देखना, ये वाले सी का, ठीक है। नियर माई हाउस, जिन्हें मैं अपने घर, घर के आसपास देखता हूँ ना जिन चिड़ियों को, अब मैं उनके बारे में भी आपको बताऊंगा। दिस इज़ अ क्रो, तो ये क्रो है, ठीक है, ये कौवा है। It is black in colour, तो कौवा कौन सा है? काले रंग का है, रंग में इसका रंग काला होता है। This is a pigeon, pigeon का मतलब कबूतर, ठीक है। It is grey in colour, ये ग्रे है कलर में। दिस इज़ अ स्पैरो, ठीक है, ये देखो ये कबूतर है, ये मिल गया ग्रे कलर का। अब ये स्पैरो आ गई। It is a small bird, ये छोटी सी चिड़िया होती है, ये देखो ये स्पैरो है, गौरैया बोलते हैं इसको। एक आपके लिए बता दूं कि जो गौरैया है वो दिल्ली का जो है वो स्टेट बर्ड है।
If I am not wrong, ठीक है, फिर भी एक बार चेक कर लेना। This is a parrot, parrot है तोता, ठीक है। It is green and and has a red beak. ये इसका रंग तो हरा होता है लेकिन उसकी जो चोंच होती है, बीक का मतलब होता है चोंच, वो लाल रंग की है। This is a peacock, ये देखो you can see a beautiful peacock here. ये मोर है। It has many colours, और जो पीकॉक है उसके कई सारे कलर्स होते हैं। ये देखो पर्पल भी है, वॉलेट भी है, रेड भी है, ग्रीन भी है, और इसके पंख में भी डिफरेंट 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 कलर्स होते हैं, ठीक है। ये इसके फीट ब्राउन होते हैं। आगे बढ़ेंगे। I love animal and birds, मैं सारे जानवरों से और पक्षियों से प्रेम करता हूँ या मुझे बहुत पसंद है। तो इस तरह से हमने अपना चैप्टर एकदम कंप्लीट कर लिया है। आप इसको रिवाइज़ करिए, एक दो बार वीडियो को ज़रूर देख लीजिएगा। आगे बढ़ेंगे इसकी चैप्टर एक्सरसाइज पर। तो सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे न्यू वर्ड्स। वरांदा, वही घर में एक आंगन नुमा एरिया होता है। काउ मीन्स गाय, रैट मीन्स चूहा, स्पैरो मीन्स गौरैया, क्रो मीन्स कौवा, पिजन मीन्स कबूतर, स्नेक मीन्स सांप, फील्ड्स मीन्स मैदान या खेत, पीकॉक मीन्स मोर, बीक मीन्स चोंच। अब आप लोग कई सारे एनिमल्स हो गए, बर्ड्स हो गए, इंसेक्ट्स हो गए, इन सब जो हमारे आसपास रहते हैं, इन इन सब चीज़ों को भी लर्न कर लीजिएगा। जैसे आपके को ten insects name, ten birds name, ten animals name, animals both kinds of animals like pet animals और वाइल्ड एनिमल्स दोनों याद होने चाहिए। Birds name, ten birds name याद होने चाहिए, ठीक है। आगे बढ़ेंगे। Do you know, do you know का मतलब होता है क्या तुम जानते हो, दैट कि सम एनिमल्स, कुछ जानवर लिव इन द जंगल, जंगल में रहते हैं। जब भी कोई इंग्लिश का बड़ा सेंटेंस देखो तो उसको टुकड़ों में काट के उसकी हिंदी करनी चाहिए, ठीक है। तो क्या तुम जानते हो कि कुछ जानवर जो हैं वो जंगल में रहते हैं। Look at the pictures and say the names. अब पिक्चर्स को देखो, अब देखो टाइगर को कोई घर में तो रखेगा नहीं, लॉयन कोई घर में नहीं रखेगा, एलिफेंट घर में नहीं रखेगा। So all these animals lives in jungle और इन फॉरेस्ट, राइट। आगे बढ़ेंगे। Say the word rat, say it again. क्या बोलना है हमें? Say the word rat. Rat बोल दिया, ठीक है। से इट अगेन, दोबारा बोलो। रैट फिर से बोल दिया। अगेन का मतलब होता है दोबारा। Notice that the last sound of the word rat is the T. बिल्कुल सही है, rat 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 rat, T आ रहा है साउंड में, ठीक है। Now say the words given below.
से नाउ का मतलब अब, से मतलब बोलो, द वर्ड्स मतलब शब्दों को, गिवन बिलो जो नीचे दिए गए हैं, बिलो का मतलब नीचे। अब ये जो वर्ड्स दिए गए हैं हमें इन्हें बोलना है, ठीक है भैया बोल लेंगे। What is the last sound that you hear in each word given above, ठीक है, कैप तो ये पी आ गया, जैम तो ये एम आ गया, पेन तो एन आ गया, बेल तो ये एल आ गया। तो ये जो हो गए लास्ट साउंड हो गए, हो गया। आगे बढ़ेंगे। अब आपको डोमेस्टिक और वाइल्ड एनिमल्स की जो है वो मैंने अ फार्म चैप्टर की वर्कशीट बना दी है। इस वीडियो के साथ मैं उसकी लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप जाइएगा और पहले इस वीडियो को देखिएगा, पूरा चैप्टर समझिएगा और उसके बाद डिस्क्रिप्शन में जाके उस लिंक को क्लिक करके इसी चैप्टर की वर्कशीट को भी कम कर लीजिएगा। तो इससे आपका जो काम हो जाएगा वो एकदम पक्का हो जाएगा। एग्ज़ाम में कोई भी क्वेश्चन आए कहीं से भी आए तो आप तो डरेंगे ही नहीं, क्योंकि आपने तो पहले ही ढेर सारा होमवर्क कर चुका होता है। ठीक है, तो आगे बढ़ेंगे। और साथ ही साथ animals along with their sounds की मैं मैंने उन एंड their sounds की मैंने वीडियो बना रखी है, उसकी लिंक भी मैं इसी डिस्क्रिप्शन में आपको प्रोवाइड करा दूँगी। ठीक है, आप खुश हो गए, आगे बढ़ेंगे। टॉकिंग इन पेयर्स, ओके, बातचीत करेंगे जोड़ों में। कैसे? चाइल्ड वन, एक बच्चा दो बच्चे आपस में बात कर रहे हैं। What is the colour of a parrot, what का मतलब होता है क्या, बहुत बार बता चुकी हूँ, भूल जाते हो। इज़ द कलर, रंग है, क्या रंग है? ऑफ अ पैरेट, ऑफ का मतलब होता है क, ठीक है, तो तोते का क्या रंग है? तो दूसरा बच्चा बोलता है अ पैरेट इज, क्या होगा parrot? Green in colour, right, तो ग्रीन लिख दिया है। अब पहला बच्चा पूछता है what is the colour of a crow, crow मतलब कौवे का कौन सा कलर है? तो दूसरा बच्चा रिप्लाई देता है कि अ क्रो इज ब्लैक. ठीक है, आगे बढ़ेंगे। What is the colour of rat, rat का कलर कैसा होता है? अलग अलग तरीके का होता है। वाइट कलर का रैट भी होता है, ब्लैक कलर का भी होता है, ब्राउनी शेड में भी होता है, और जो बच्चे होते हैं उसके ग्रे कलर का भी होता है। तो ब्लैक, ब्राउन, ग्रे, वाइट में से जो कलर आप लिख दोगे सारे में आपको फुल मार्क्स मिलेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे मैं ब्लैक लिख देती हूँ, काले कलर का मोटा चूहा। ठीक है, अब फर्स्ट चाइल्ड पूछता है what is the colour of a peacock, so peacock का कौन सा कलर है? तो कहते हैं ओह इट हैज़ मैनी कलर्स। तो वो रिप्लाई करता है कि इसके पास तो बहुत सारे कलर्स हैं। आगे बढ़ेंगे, ये देखो ये दो बच्चे आपस में बातचीत कर रहे हैं।
Can you see the elephants? Where can you see them? Elephant दिख रहा है आपको? कहाँ कहाँ दिख रहा है इसमें? ये देखो पिक्चर मैं थोड़ी छोटी कर देती हूँ ताकि आपको सब जगह इकट्ठा दिख जाए। तो हाँ भाई, मुझे तो दिख रहा है, एक तो बड़ा वाला एलिफेंट यहीं दिख रहा है, एक एलिफेंट मुझे इस पेंटिंग में दिख रहा है, ठीक है, एक एलिफेंट ये हो गया, एक एलिफेंट इस पेंटिंग में हो गया। वाह, एलिफेंट की तो वॉच भी है, एलिफेंट की डिज़ाइन इस वास पे भी है, और एलिफेंट का एक तो फ्लावर पॉट भी है, ओ इस थैले पर भी एलिफेंट है। और कहाँ कहाँ एलिफेंट दिख रहा है भाई? ओ इस टेबल क्लॉथ में भी एलिफेंट का डिज़ाइन है, वाह। और इस कुशन कवर पे भी पिलो का डिज़ाइन है, इसका एलिफेंट का डिज़ाइन है। तो so many elephants are here in this picture, ठीक है। अब और कहीं अगर एलिफेंट बचा हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करना, ठीक है बेटू। बच्चों, तो इस तरह से पूरा चैप्टर कंप्लीट हो गया है, आप इसको ज़रूर देखें। आशा करती हूँ कि आपको सारी चीज़ें अच्छे से क्लियर हो गई होंगी। मिलूंगी अगले चैप्टर में अगली वीडियो के साथ, तब तक इजाज़त दीजिए मुझे। Bye bye.